सब्सक्राइब काल जी स्वागत है दोस्तों तो अड़ा हजाब सक्सेस मंतरा देख होर सेशन देविच जी मैं कि तो नों पता है कि आप हिस्ट्री दा एथिक सेशन कर रहे हैं एक लड़ी आप चलाई हुई है जीदेच हर वीक आपकुछ एक दो सेशन है जीडा हिस्ट्री सब्सक्राइब करने हैं उसे चीजनों अग्गे मत आंदे हुए आज आप हिस्ट्री दे कुछ और वदिया कोश्चन है जीड़े डिसकस करांगे ते स्वागत है तो अड़ा सव्दा ते मैंने उमीद है था नुए कोश्चन जो अग्गे वांगू हुन भी वदिया लगण पिछले वीग हुए अपना कुछ ब्रहत चंगे कोश्चन है जीकर आज में आज वी आपको शना करंगे युए हूट योटिफले हां जी पिछले आप यखरन ठीक हुए जिड़ा सीगण शुरू करते हैं तो अच्छा सेट कोश्चन्स है वधिया सैट्ट त्यार किता है तो उनू वधिया लगन के कोश्शन हां जी मेरे का जह संब ख्राब करदे हुँआ पार सेशन हों हुआ वह शुरू करदें अपने कोड पहला एक कोश्चन है अपने कोड़ चार स्टेट्मेंट aider से स्टेट्मेंट की कह रहा हूँ यह स्टेटमेंट किसे बंदेवाल इंडिकेट का रही है ने भी सारी स्टेटमेंट केड़े बंदेगे अपर टुक दिया ने केड़ा परसन है हाँ जी पहला कीए के जड़ा है बंदा है इस सर्वेंट्स ओफ पीपल सुसाइटी दा प्रेज़ेंट रहे है पहला दूजा जड़ी पाकस्तान दे नाड़ो साइन किती है मेरे ख्यालना नेस पॉइंट तो इतनु क्लियर हो गए होएगा कि अपक किस पर्टिकलर बंदेगी है जड़ी गल कार रहे हैं जो आला लेहरू चरन सिंग इंद्रा गांधिया लाल बहादर शास्त्री हाँ जी केड़े बंदेधी गल कर रहे हैं जी अपका हां आंसर चलो आंसर अपना की है डी लाल बहादर शास्त्री आंसर डी लाल बहादर शास्त्री बिल्कोल जी अगला क्वस्चन है केदा ग्रेट पेंट्र खवाजा अब्दू समाद सब्सिर्यकाल जी सिद्धु साथ एक अपना बड़ा मशूर पेंटर होया है मद्द कालीन पार्त दे विच्छ जीदा नाम सीखा है ख्वाजा अब्दु समाद सवाल है अभी हो किदे कोट दे विच्च जड़ा प्रसिद्ध होया फेमस होया ठीक है अकबर बाबर शेर्षा या शा जहां अकबर बाबर शेर्षा या शा जहां हाँ जी सिद्धु साथ की अंसर है जी अंसर की अपना ए अकबर ख्वाजा अब्दु समाद की दे कोट दे विच्च फलारिश होया ठीक है जी अकबर अकबर दे कोट दे विच्च फलारिश होया बिलकुल अकबर अकबर इस दा राइट आंसर अकबर ये दा सही आंसर है अगे चाल दे नेक्स्ट कामा रूप is an ancient name of which region of India इंडिया दे पार्थ दे प्राचीन केड़े खेतर दा नाम सीगा काम रूप बिहार, राजस्तान, करनाटका या असाम केड़े प्राणे जड़ा शेतर रीजन है ओधा एंशियंट नेम जड़ा सीगा काम रूप या काम रूप सीगा बिहार, राजस्तान, करनाटका या असाम आंसर किये अपने कोल डी असाम आंसर किये अपने कोल डी असाम असाम is the right answer अगे चलिए next, what was the chief objective of वहाबी मुवमेंट एक वहाबी मुवमेंट चली सीगी वहाबी अंदोलन ओधा मुख मंतव की सीगा क्या ओब ब्रिटिश अर्देनार फॉर्च जड़े कॉडियर रिलेशन बनाना सीगा या दूज्जा निशा प्रभाजी कहरें डी या प्योरिफाई इसलाम नो प्योरिफाई करना सीगा या इंप्रूव दा कंडीशन ओफ वोमें वोमें दी कंडीशन इंप्रूव करना सीगा या अडॉप्ट रैशनल एजूकेशन हाँ जी, ए करना सीगा हाँ जी आंसर किये या अपने कोड बी प्योरिफाई इसलाम वहाब्भी मुवमेंट चली सीगी प्योरिफाई अस ठीक है जी ठीक है जी ओके ओके निशाप्रवाजी ओके ठीक है जी अंसर की अपना भी प्योरिफाई इसलाम सिद्धु साब भी अंसर है दा प्योरिफाई इसलाम वहभी मुवमेंट या वहभी मुवमेंट है ठीक है जी तो प्योरिफाइए इसलाम बेसिकली दूजी आइडिलोजी ज़्टा ज़्टा जादा इंपेक्ट ना पबेज ट्रेडिशनल मुसलिम ससाइटी है एक ट्रेडिशनल अर्थडॉड्स ज़्टी इसलामिक मुवमेंट या जी वहभी मुवमेंट ठीक है जी अगे चलिए नेक्स्ट चाच नाम्मा रिकॉर्ड दा हिस्ट्री ओफ विच कनक्वेस्ट चाच नाम्मा है जड़ा उन्हें किस जित देते हास नू रिकॉर्ड करें सिगा हाँ जी चाच नाम्मा है चाच नाम्मा एक क्रियेशन अंधी है उन्हें किस जित दा जड़ा किस कनक्वेस्ट दा रिकॉरर है वो चाचनाम्मा दे विच दर्ज है हाँ जी कुशांस दा हुंस दा अर्ब्स दा या ग्रीक्स दा हाँ जी चाचनाम्मा दे विच की दा जड़ाइते हास है के जित दा जड़ाइते हास है वो दर्ज है कुशांज दा हुंज दा अर्ब्स दा या ग्रीक्स दा हाँ जी दोस्तों की अंसर आएगा हाँ जी पूनम जी अमन जोत निशा प्रभा की अंसर आना चाहिए जी अंसर की स्थी अर्ब कहा जी बेसिकली ये गल करता है फ्तनली टाई आटाइक scores पहला अर्बिन वेडर सिगा सिंद दे उपर सिंद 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 कनक्वेस्ट हे बेसिकली सिंद दी गल करता है मुहम्मद बिन कासीम आड़ा टाइम है जड़ा 712 AD आड़ा हाँ अर्ब कॉन्क्वेस्ट बेसिकली चाच नामा वस टॉकिंग बाउट अर्ब कॉन्क्वेस्ट अर्ब दी जड़ी गाल्ला हो अर्ब दी जड़ी सिंद दे उपर विक्ट्री है अर्ब बज़ी ओना दी गाल्ला कारदा ठीक है जी मुहम्मद बिन कासीम जड़ा पहला अर्ब बिन वेडर मनने जानदा है ठीक है जी डन अगे चलिए नेक्स्ट कंसीडर दा फॉलिंग स्टेटमेंट्स रिगार्डिंग रानी गिद नीलियू रानी गिद नीलियू एक बहुत बड़ा नाम है इडिया दे विच एदा question उपीसी दो लेके clerical level तक दे exam दे विच पिछले दास बारा साल लांच बार बार पुछे जान दा है बार बार पुछे अगया है UPSC pre दो लेके clerical level तक SSC दो लेके हर एक exam दे विच रानी गिदनीलियू दे उपर बहुत बार question आया है ठीक है ता रानी गिदनीलियू दे बारे अपने कोड की है तिन statements ने आपनों दसने के न तिन statement दे विचो केड़ी statement जड़ी हो सही है रानी गिदनीलियू बारे पहली statement केंदी है के जड़ी रानी गिदनीलियू सीगी वो एक नागा spiritual ते political leader सीगी जिने अंग्रेज्जा ने खलाफ बगावत किती revolt किता दूजी statement केंदी है के रानी गिदनीलियू दोटर अफ दी हिल्स पहाडादी बेटी पहाडादी ती के जानदा सीगा तीज्जा के वो हेराका movement दे नाडवी associate सीगी जेडी प्राणे नागा religion देवपर बेश्डिक movement सीगी तो अपा ने अपा रानी गिदनीलियू बारे तिन statement से जेडियां ओधा दसन है के basically वो एक नागा spiritual ते political leader सीगी जीने अंगरेजा दे खलाब बगावत किती सहीया गलत दूजा उनू पहाडादी बेटी के जानदा सीगा सहीया गलत तीजा ओ हेराका movement दे नाल जुडियों सीगी जेडी ancestral नागा religion जेडा तरमयना दा नागा ओ दे अपर बेश्डिक movement सीगी हाँ जी आंसर की अपना D 1, 2 and 3 all 1, 2 and 3 तिन्नो स्टेटमेंट से सहीन है ठीक है जी रानी गिदनिल्यू ठीक है जी बड़ा नाम है tribal movements दे विच ट्राइबल लीडर्स दे विच ठीक है जी बड़ी यंग यंग सीगी है ठीक है जी चलो अगे चालने next battle of सराइगाट was what between सराइगाट दी लड़ाई battle of सराइगाट battle of सराइगाट ठीक है जी की दे विच ठीक है जी बड़ाई Maratha and Afghan, Mughal and Home Kingdom, Maratha and Rajput या Maratha and Home Kingdom हाँ जी battle of सराइगाट वो की दे विच लड़ी जाना ली लड़ाई सीगी Maratha ते अफगांज, Mughal ते एहोम Maratha ते राजपूत, या Maratha and Home हाँ जी की दे विच लड़े जाना ली लड़ाई सीगी battle of सराइगाट हाँ जी जल्दी जल्दी answer की है B, Mughal Empire and Home Kingdom Home Kingdom of Assam A Home Kingdom of Assam ठेक है जी, so answer is B, Mughal and Home Kingdom B, सुमन बंसल जी answer is B, Mughal Empire and Home Kingdom of Assam battle of सराइगाट नहीं battle of सराइगाट Maratha and Home नहीं Mughal and Home ठेक है जी, अगे चलिए next पत्रूगाट प्राइजिंग दूरिंग द ब्रिटिश रूल वाजे पत्रूगाट विद्रो होया सीगा ब्रिटिश शाशन दे दुरान पत्रूगाट ओ जड़ा पत्रूगाट विद्रो सीगा ओ केडी चीज देना रिलेटिड सीगा working class, tribal, present या caste movement पत्रूगाट पत्रूगाट विद्रो working class, tribal revolt, present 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 answer क्याट C, present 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 पिसेंट प औा सिडियोरिंग मुख डियुरिंग दा कलोनियल पिरड दया पारति ज commission चेड़ा जाट पुछ नुट्वार्ट में लें सेहां विट्ले कमिशन बनाए गया लेया मुख ह्जिस्य सरफरें ये 2 क्या हो civil services इंडिया वास्ते ओधे वास्ते बनाया गया सीगा ओना दी development ली develop करन दे ली के इंडिया दे वीच इक civil service पूरी comprehensive scheme डेवल्प किती जावी वी कितना होना दे नलक कम करे जाएगा तीजा क्या ओं लेबर ते ओधी recommendation दे अपर बनाया गया सीगा existing conditions of labor या तीजा draw a plan for financial reforms for इंडिया financial reforms नू लेके सीगा या इंडिया दी political reforms नू लेके सीगा जड़ा विटले commission सीगा सो विटले commission is for answer b existing condition of labor and recommendation b labor नू लेके सीगा विटले commission विटले commission ठीक है labor या दाख्यों it is related with labor अगे चलिये next operation search light operation search light केड़ी चीज़ देना related सीगा operation search light हाँ जी second world war first kashmir war bangladesh liberation war या sino india war या या इंडिया चाइना war so basically operation search light दसना है के केड़ी चीज़ देना operation search light जड़ा ओ related सीगा answer की yes थी bangladesh liberation war c c is the right answer bangladesh liberation war देना related सीगा bangladesh liberation war देना ठीक है जी bangladesh liberation war बिलकुल अगे चलिये next who among the following is known as father of wheat revolution in india हाँ जी इंडिया दे विच फादर आफ wheat revolution हाँ जी जिनने भी बंदे अपनों देख रहे हैं father of wheat revolution कीनों कह जाना रहा है father of wheat revolution हाँ जी जल्दी जल्दी इक बंदे ने अंसर दिता लें और कोई father of wheat revolution कीनों कह जाना जी father of wheat revolution आंसर की है d दिलबाग सिंग अटवाल दिलबाग सिंग अटवाल एम्वे स्वामी नाथ्थन नो green revolution दा father की हानदा है green revolution और green revolution दे विच्छ कल्ला wheat नी है ठीक है जी कल्ला सत्सिर्य काल जी पवंदीप कोर संदू जी एम्वे स्वामी नाथ्थन नो father of green revolution की हानदा एन्ट ग्रीन रेवलूशन दे विच राइस भी है गा मेज भी है ठीक है जी ग्रीन रेवलूशन है ओवर ओल जटी इना फोडर कॉप सेना दी जड़ी बना अग्गे ठीक है जी दिलबाग सिंह टवाल जड़ा जिनने हाई वराइटी वीट दी जड़ी ओड़ी डिवेलप किती सी गी ए पर्टिकुलर्ली वीट ते ना रेटिड ने पर्टिकुलर्ली भीट न रेटिड ने दिलबाग सिंग अटवाल सो मस्वामी नाथन नॉर्मन बॉर्लाग और दुनिया लेवल ते हो गया विलियम गौड ने ओ शब्द दिता सीगा ग्रीन रेवलूशन दा ठीक है जी तो जेड़े बंदे ग्रीन रेवलूशन ओदो ग्रीन रेवलूशन कर सबतों बाद दो जबारे आज ट्रेडिशनल खेती कर रहे ने सारे ठीक है जी अग्गे चलिए नेक्स्ट विच आव दी फॉलिंग रीजिन्स वर इंटीग्रेटिड बाई रेफरेंडम इन इंडिया हाँ जी अपने कोड चार खेत्तर ने चार एरिये ने एना दे विच्चों केडा जड़ा ठीक है जी रायशुमारी रेफरेंडम ठीक है और रायशुमारी द्वारा इंडिया दे विच्च शामिल करेगे इसीगे है एदराबाद जुनागड सिक्किम नागालेंड हाँ जी इंडिया दे विच्च कई एरियास दे विच्च रेफरेंडम आदा मसला खड़ा यह वा न अ हुण भी है गा है 47 तो ही लेखते है गा हुण भी है रेफरेंडम दा मसला ठेक है जी रायशुमारी जी नुग केह जान दे ता उन्नीसो शंताली दे विच्च जदो ड सवारा इंडिया चे शामिल किता गया हाँ जी पूनम जी कह रहे ने बी चलो देख दे हैं हाँ जी आंसर किया ए टू एड़ थ्री जूना गड़ते सिक्किम आंसर किया ए हैदराबाद बाए पुलिस पोर्स सीगा सेम नागा लेंड ठीक है जी हैदराबाद बाए पुलिस पोर्स सीगा यह रही जैते हुक जूना गड़ते सिक्किम दोनों रहां ऋनलने नाल करेंगर ने बाकी दोनों नहीं करेंगे रहां ठीक है है एह घॉली के तैसलिये अरेंज दा फॉलिंग हिस्टॉरिकल इवेंट्स इन दा क्रोनलोजिकल ओडर हां जी ठीक है जी संदु साब इना दे विच्चो केड़ा एक क्रोनलोजिकल ओडर दा जड़ा सही ओडर है अब तो पहला अपने कोड़ ओप्शन की है कि पोटुगीज गोवानू कैप्चर कर दे ने दुजा इस्ट इंडिया कंपनी सूरत दे विच फैक्ट्री स्टेबलिश कर दी है बैटल ओफ बिदारा या बेदरा या फर्कुसियारिक फर्मान इशू कर दा है एना नू क्रोनलोजिकल ओडर दे विच्च सेट करना है सही करना है क्रोनलोजिकल ओडर दे विच्च ता की बनेगा है ना दा सही क्रोनलोजिकल ओडर साब्तो पहला केड़ा इवेंट होया औस तो बाद केड़ा इवेंट होया हाँ जी जल्दी दसो पवंदीपकॉर संदू अमन जोच सिद्धू पूनम सुमन मंसल की आंसर आएगा ये जा सही हाँ जी एदा असर आपने कोड़ की एस थी इक दो चार तिन हाँ जी कोई ना लादन ने जी जल्दी गुर सेवक सिंग जी कोई गल ने जी कोई ना जी ओव भी लादांगे जी बिल्कुल लादांगे डांट वरी ठीक है जी तुसी पिछली वीडियोस भी चेक करो मैं पंजाब दे पिछले पंसात भी ने जी थोनू करंट फेर भी कराए सीगे ठीक है ओव भी थोनू काफी कम मानगे प्लस अपन लगातार कोश्चन्स कर रहे हैं हिस्ट्री दे किते ने एकॉनमी दे किते ने जोगरफी दे किते ने पिछले दो मीन ने दे बिच वो तुसी चेक करो थोनू बहुत स आई उट इंडिया कमपनी 1613 दे विच शूरत दे विच ठीक है जी फिर चौता फरकुस्यार 1770 दे विच ठीक है जी फिर उसतों बाद इस रेवंटीन फिफ्टीन नाम आई डेविच आपने को लेना तो ओडर बंदा है ठीक है तुसी चेक करो गुरसेवक सिंगी बाकी मेरा थन भी आप लादांगे कोई गाल नहीं वह भी जरूर मैं करूंगा ते तुसी पिछले लेक्चर वीक बार गो थू ओना दे नाल बहुत सारे कोश्चन्स नहीं हर लेक्चर दे विच वी तो पच्चीती कोश्चन्स बहुत एदा अंसर अपने कोश्ची है नेक्स्ट वू अमांगे दा फॉलेंग गवर्नर जनरल पॉलोड दा पॉलसी ओफ नौन इंट्रफेरंस विद नेटिव स्टेट हाँ जी अपने कोश्चार ने गवर्नर जनरल एना दे विच्चो केड़े गवर्नर जनरल ने डिकलेर किता स आएगा कि मैं नौन इंट्रफेरंस पॉलसी लागू करूंगा इना नेटिव स्टेट्स ने ना जी इंडिया दी नेटिव स्टेट्स ने उना दे बीच मैं कोई दखल अंदाज ही नहीं करूंगा ठीक है जॉन शोर कॉर्न वॉलिस वारन हैस्टिंग या विलियम बेंटिक तुझी आप दा नोटिफिकेशन आउन करके रखो ते आप दी प्राणी कलासां चेक करो जिननी भी तुझी जदो एग चैनल तुझी खोल लोंगे उथे थोटे कोड़ लाइब दी ऑप्शन आईगी लाइब दी जदो तुझी लाइब वाले टैब दे कलिक करोंगे थले स सारिया लाइब कलासां आजानिया है और सारी लाइब कलासां दे विच्च मेरिया बद्दू कलासा तुझी लाइब जानिया वीकली ठीक है तो दे विच्चों तुझी कर साके देओ सारीया देख साके देओ पिछलीया ठीक है उथे तुझी तुझी आजाना फाइब डेज 10 days थो नूँ पिछले 2-3 ने ने दिया सारी है लब जानी है कलासा लाई वाले हो दे ते जाके तुसी सारी है सर्च कर ले हो थले कलासा तो नूँ काफी कोश्चन आ लिया MC गोने सारी है लब जानी है हाँ जी आंसर किया जॉन शूर बिलकुल आंसर किया जॉन शूर लाड कर्निवल इस तो पहला आया सिगा जॉन शूर ठीक है जी अगे चलिये next which of the following pairs is not correctly matched इना दे विच्व केडा जडा जोडा है वो सही match नहीं खांदा mail नहीं खांदा हाँ जी लाड वेलजुली विल्यम बेंटिक डलहुजी मैटकल्फ हाँ जी लाड वेलजली दे मुरे की लिख्या है के लाड वेलजली फोर्ट विल्यम कॉलेज ठेक है जी दुज़ा विल्यम बेंटिक दे मुरे cold rebellion उदे नार एससेसेट रहा है ज़ा डलहुजी वोर्डस डिस्पैच हो दे टाइम पिरड़ चाहे सीगा या मैट कल पे जड़ा वैलोर म्यूट नी हाँ जी ताहना दे विच्छो दसने के केड़ा इनकरेक्ट है केड़ा जड़ा जोड़ा है ओ सही नहीं हैगा हाँ जी छे दे नहीं दसो की आएगा अंसर ने दा हाँ जी अमन जोत सिद्दू जी कह रहे है ने सी ए अंसर नहीं आएगा लॉर्ड डलहॉजी दे टाइम ही बोर्डस डिस्पैच आया सीगा चार्ल्स बोर्ड डिस्पैच एदे रिकमेंडेशन ते ही इंडिया दे भीच्ची यूनिवर्स्टीज और इडिया वो इस्टैब्लिश कितियां गईया सीगिया किते बॉंबे मदरास ते तिज्जा कलकत्ता एदे एदे रिकमेंडेशन ते इबोर्ड डिस्पैच ते ठीक है एदलहौजी दे टाइम पिरड़ी आया सीगा पर उनिवर्स्टीज बाच कितियां गईया सीगिया ता एए अंसर नहीं हैगा C is not the answer आंसर की अपने कोल D वैल और म्यूटनी जेड़ी वैल और म्यूटनी है ओ होई सी कि George Barlow दे टाइम पिरड़ दे वीच जोर्ज बार्लो यह जोर्ज बार्लो जोर्ज बार्लो So D is the right answer एजड़ी वैल और म्यूटनी सीगि एक ड्रेस कोड रिवाल्ट भी इसगा उन ड्रेस कोड रिवाल्ट दे वीच की सीगा कि Britishers ने कुछ चेंज किते जड़ें सोलजर शीरा अधी ड्रेस कोड़ी विच ओना एक टोपी इंट्रेड्यूस किती जड़ी हिंदू सोलजर्स नू पसंद नहीं आई क्योंकि छोटी टोपी सीगी गोल्ड टोपी सीगी जड़ीक महम्मधन कैप मंगों लगदी सीगी फेर ओना ने बीर्ड ट्रिम करना कंपल्सरी करता है जड़ा मोहम्मडन सोल्जर्ज ने खिलाफ जड़ा बगावत किती सो सारा जड़िया चीज़ है वेल्ल और मीटरी बढ़ी कुछ टाइम दे बीच दबा दिती गई तिन्सो दे क्रीविटे डे सोल्जर्ज ने उनानों मार दित्ता गया तोप दे ना अड़ा दित्ता गया वेल्ल और दे किले दे बीच ठीक है जी तो वेल्ल और मीटरी डी इस दा राइट आंसर इन दा टाइम आव जोर्ज बारलो नेक्स्ट नेक्स्ट आपने कोड़ ता सवाल एक जर्णल सर्विस इस्टेबलिश्मेंट एक्ट दे बीच की चीज सीगी हाँ जी ओदे बीच की चीज सीगी जर्णल सर्विस इस्टेबलिश्मेंट एक्ट दे बीच हाँ जी पहला option की है कि ए जड़ा जर्णल सर्विस इस्टेब्लिश्मेंट एक्ट सीगा एदे विचे लिख्या सीगा कि जिन्ने भी इंडियन सोल्जर्जर्ज ने उना दी फौरं दी तर्थी ते बहुत दूर एक बार तर्थी डिप्लॉयमेंट है ठीक है उना नू जाना पएगा हर पार्थी ना सोल्जर्ज नू बहार आजड़ी नौकरी जाके करनी पहेगी एवरी इंडियन सोल्जर्जर्ज दूज जाए दे विचे की सीगा के सेलरी कट करें गया उना था टेक्स न पता आ दिते गए इंडियन मजदूरां देपर किसानां देपर फिर तीज्या के यॉर मेंडेट कर दिता गया के हर मजदूर कसान दी फैमिली चो इक मंदा रिड़ा ओफॉज दे विचे परतीज रूर होएगा इंडेट कर दिता गया कंपल्सरी कर दिता गया तो अंसर किया है था अपने कोड ए कि के जर्नल सर्विस इस्टैब्लिश्मेंट एक्ट ए इस दा र पएगा ओनानू नेक्सट अपडेकोड चार स्टेट मेंन्स ने अपा दसना है कि जड़ा इवेंट्स देट वर इन वर इन और आउड दा त्रीपुड़ी क्रैसी इंडिया नेशनल कॉंग्रेस दे विच इक त्रीपुडी क्रैसी दा त्रीपुडी मध्य प्रदेश देव वो केड़ी चीज दे नाल जुड़े होया सिगा पहला क्या ओ लीडर्शिप वो सिगे इंडिया नेशनल कॉंग्रेस दी लीडर्शिप नू लाएके सिगा क्रैसिज यदू जा अल इंडिया मुस्लिम लीग दा इंडिया नेशनल कॉंगरेस देनाड मर्जर गठबंदन मर्जर नू लायके सिगा त्रिपुडी क्रैसिज तापा तसनाय के त्रिपुडी क्रैसिज केडी चीज देनाड जिडा जुड़े आवया सिगा जी हाँ जी जल्दी हाँ जी निशाप्रभा जी अमन्जोच सिद्धू पबंदीव कौर संदू की आंसर आएगा जी आंसर किया है दा ए वन ओल्ली त्रिपुडी क्रैसिज दे विच की सिगा के त्रिपुडी क्रैसिज दे विच दो कैंडिडेट सिगे त्रिपुडी क्रैसिज दे विच दो कैंडिडेट सिगे एक सिगा स्थी बोस सकते हैं दूज़े पासे सीगा पक्ता भाई सितारा मैया पक्ता भाई सितारा मैया उन्हें पट्टा भाई सितारा मया नूँ बैक कारदा सीगा MK गंधी MK गंधी ने क्लेम किता कि जेकर सुबा अश्चंदर बोस मेरे इस कैंडिडेट नूँ हरा देगा ता मैं राजनीती सदाली छड़ दूँगा बट MK गंधी ने और राजनीती नई छड़ी जब कि सुबा अश्चंदर बोस ने पट्टा भाई सितारा मया नूँ हरा दिता तो त्रिपुडी जड़ा क्राइसीस सीगा और लीडर्शिप नूँ लेके सीगा के कौन लीडर बनेगा कौंगरेस दा प्रेजडेंट बनेगा ठीक है ते एदे विच्चे सुबा अश्चंदर बोस बने प्रेजडेंट ठीक है ते पट्टा भाई सितारा मया अगे जाके इंडिया दे विच आंधरा बैंक दे फाउंडर सीगे ते बाच जड़ा अजकाले बैंक यूनियर बैंक ओफ इंडिया बन गया मर्ज होगे पहल आंधरा बैंक कुंदा सीगा तो नेक्स्ट इक मैनिफीस्टो सीगा दा रेवलूशनरी जिदा टाइटल सीगा दा रेवलूशनरी जेडा एक एविडेंस दे तौर ते पेश किता गया निशा प्राबाजी बैं समझे ने थो डिगाल अजकाल मतलब कितना अच्छा चलो कोई नी ठेक है एक मैनिफीस्टो सीगा दा रेवलूशनरी जड़ा काकोरी कॉनसी प्रेसी केस है ओदे विच उन्नीसों पच्चीदे विच एक एविडेंस बज्जों पेश किता गया देखो एता ये चीज कर रहे हैं देविच लिख्या होया ओजड़ा मैनिफीस्टो सीगा दा रेवलूशनरी मेर बान्नी जी हिमांशू तनवर जी बहुत मेर बान्नी देखो मेनत कर देरो तुझी लगा तार जेड़ी है क्लासी तो पिछलियां भी अटेंड करो ठीक है जिनने भी कोश्चन्स में तो नूँ पिछले कराएं हैं मैस चीज़ा तो नूँ बादा करदा तो नूँ बहुत हद तक जड़े कोश्चन्स ने पेपर दे विच मिलने ते तो नूँ बहुत जादा आएं ता फायदा होएगा तुझी अटेंड करो लेक्चर और कोश्चन्स पढ़ो रिपीट देखो कोश्चन्स पढ़ो बार बार ठीक है ते तो नूँ बहुत फैदा मिलेगा होगा ठीक है और अपने कोड़ की है कि एक मैनिफीस्टो सिखा दर एवलूशनरी कीने लिखे सीगा सचिंदरनाद सनियाल, डावलीउसी बिनर जी, फिरोशा चीड भाधूर, बदरुदीन ताइब जी कीने लिखे सीगा जड़ा काकोडी खेश्र दे विच्छ सबूत वज्जिवें जड़ा पेश करै गया सीगा आंसर किया ए सचिंदर नाथ सन्याल सचिंदर नाथ सन्याल ठीक है जी दा रेवलूशनरी अगे चलिए next arrange the following events chronologically starting from the earliest अपने कोड़ किया है मेर बानी जी हिमांचु तनवर जी चंगा लग गया जी सुड़के मेनत कर दे रहो जी पेपर जरूर क्लियर होएगा मेनत कर दे रहो हिम्मत नहीं हार नहीं है कि मेनत कर दे जाना है बस कर्म कर दे जाओ ठीक है जी result दी फल्दी चिंता ना करो ठीक है एही मंतम है जिंदगी दा अगे चलिए चम पारन सत्यकर है जलियां वाला भाग मैं सेक कर हैं दा बाद मिल स्ट्राइक फाउंडेशन ओफ सत्यकर है सवा ठीक है ता एदे विच्चे मेर बननी जी मेर बननी है मांचू तनवर जी ठीक है ते बेसिकली देखो मैं तोने एक चीज दास दा है अपने कोल जदो अपना जीके दी जीएस दी गल लगार दे है अपने कोल दो तरीक के दी जीएस है एक अपने कोल करंट है दूज़ा अपने कोल स्टैटिक पोर्शन है ठीक है और करंट है जड़ा एक कीप ओन अपडेटिंग है यह दे विच्छ थोनू अपडेट करना पएगा ठीक है यह अपने अपनू अपडेट करना पएगा न्यू नमिया खबरा आरी है सारा कुछ आ रहा जैड़ा स्टैटिक है थोटी रिवीजन दे अपर बेज़्ड है यह था स्टैटिक है ना उन दवारे सचिंदर्नाथ सनियाल ने नहीं आना रेवुशनरी लिखन ताथ उन्नू सचिंदर्नाथ सनियाल बारे इक बार जिनना पड़ोंगे होई है ठीक है रिवाइज करना है तुसी करंट दे विच्छ जड़ी स्टैटिक जीक है और बहुत चंपारन सत्यक्र है 1913 एमदाबाद मिल स्ट्राइक 1918 ठीक है जी फिर चार है यह फिर जलिया वड़ा बाग है ठीक है जी यह होगी अपना ठीक है जी चार कवीता जी हाँ बिल्कुल ए अग्गे चलिए इनेक्स्ट इन दा कॉंटेक्स्ट अप मौडरन हिस्ट्री इक लाइटनिंग कंड़क्टर ते कौंसी प्रेसी थियोरी आंदी है ओक केडी चीज देना रेटेड है। विलकुल एक को मोँ लाइटनिए कब थे उसी चापिनु agents लाइटनिंग कंडेक्तर टे कोन सिप्रेसी थिउरी और फोड सिप्रेसी थे सुझ रों केडी चीज़ रे एंद इन नशनल इंडिन शनल अर्मी गष्मु प्रवार्य। इस ड्यू आपलेम पी। ज्टिश्टमी अपमा गाटा मरु इंचटेंट। हां जी इस्टेबलिशमेंट आफ इंडिया नेशनल कॉंग्रेस बिल्कुल उने दे विच की सीगा के अपड़े को ठारा सो सत्वंजादा जड़ा रिवाल्ट आंदा है ओदे नाड़े चीजा जुड़ियां होई हैं कि ब्रिटिशर्ज नी चांदे जीगे दबारे फ्यूचर जे विच कोई 1857 वारगा रिवाल्ट होवे ठीक है ता उना ने कहा कुछ लोग एक थियूरी दंदे ने जिन्नों लाइटनिंग कंड़क्टर थियूरी या कॉंसिप्रेसी थियूरी क्या जानदा है के जी दबारे फ्यूचर सत्वंजादा वारगा विद्रो ना होवे तब ब्रिडिशर्ज ने कहा आपी एव यूम तो कॉंग्रेस दी फाउंडेशन कराती के अधर उलजी जानगे दबारे कदे हत्यार नी चकनगे विद्रो नी करनगे ठीक है जी नेक्स्ट अपने कोड़ांदा है लास्ट कोश्चर है थोड़ा अज़दा इलबट बिल इलबट बिल कॉंट्रवर्सी इस सेट तो भी हाई वाटर मार्क इन दा हिस्ट्री ओफ इंडियनेशनल मुवमेंट उन जड़ा इलबट बिल सीगा वो केडी चीज दे नाल जुड़े होया सीगा रेशियल डिस्क्रिमिनेशन इंडिया थे यॉर्पियंज दी या दुज़ा इंडियन मीडिया हाउस दा स्थप्रेशन या तीज़ा सेक्योर्टी लैप्स ओंदी इंडियन बॉर्डर्स खास कारके नौर्थ वेस्ट बॉर्डर थे ता जड़ा इलबट बिल सीगा वो केड़ी चीज देना आले जड़ा जुड़े होया सीगा इलबट बिल हाँ जी इलबट बिल केड़ी चीज देना आले जड़ा जुड़े होया सीगा इलबट बिल लेके आया सीगा कौन लॉर्ड रिपन लॉर्ड रिपन दा टाइम पेरड आंदा है 1880 तो 1884 तक लॉर्ड रिपन लॉर्ड रिपन सब तो sympathizer मनने जांदा है जिने कुछ चंगे कम करन दी कोशिश किती हाँ जी एदा answer है one only A one only racial discrimination between Indian and Europeans ठीक है racial discrimination between India and Europeans उने दे विच की सीगा के इलबट बिल तो पहला जिनने भी गोरे अथे क्राइम कर दे सीगे उना दा जड़ा मकदम आया है केस है ट्राइल है ओ सिर्फ गोरे जज कोड़ी जांदा सीगा इलबट बिल पास करके लौड रिपन ने चीज करती के हुण जिनने भी गोरे उने क्राइम कर देने या जिनने भी गोरे ने उना दे पर कोई मकदमा चल दा है ता उना दे जड़ा ट्राइल है ओ इंडियन जज कोड़ी जा सकता है हाँ जी बिलकुल जी ते उने तो गोरे ने खफा है कि कुछ टाइम बाद ही जड़ा है इलबट बिल विड्रिव करना पया वापस लेना पया ठीक है जी वापस लेना पया होना नूँ सो बेसिकली इलबट बिल एस चीज दे नाला जड़ा डील करदा सीगा racial discrimination between India and Europeans ठीक है जी एक कहीं सारी चीज़ां सीगें जड़ियां Lord Rippon ने किती है Lord Rippon ने Factory Act भी लेके आया Lord Rippon Factory Act 1 भी लेके आया Lord Rippon इस तो लावा Lord Rippon हो और कहीं चीज़ां दे नाल जुड़े होया सीगा Lord Rippon ने किया जान दा Father of Local Self Government एक कोश्चन बहुत पेपरा दे भी चान दा Father of Local Self Government और Father of Local Self Government दा या Father of Decentralization मतलब इंडिया दे वीच जड़ी Local Government दी शुरुआत होई ओ Lord Rippon दे एफर्ट्स करके होई ठीक है जी एक्ट लेके आया है ठीक है जी ते जीदे करके इंडिया दे वीच पंचायती राजदी या जीड़ी शुरुआत होई पंचायती राजदी ठीक है जी Decentralization होनी शुरू होई उपर तो थल्ले लेवल तक जीड़ा centralized system सीगा हो थोड़ा या decentralized किता ठीक है जी अपने आपी नाल जुड़ जीड़ा करो एना तिन दिना दे वीच ते questions बगएरा मैं तिन दिना दे वीच काफी कराजना थो नू ठीक है जी ते पिशली class भी चेक कर ले जुनाने नहीं देखी बखी अपना कल करांगे ठीक है जी प्रेस फ्रीडम लही नी सिखा है बेसिकली ठीक है जी अग्गे चलिए ठीक है जी चलो तानवाद ठेंक्यू आमन जोट सिद्दू जी निशाप्रभा योगेश पवंदीप कौर संदू आमन जोट सिद्दू सारे अधा तानवाद मेर बनि शुक्रिया मिलदैं अपन दोस्तों अगले लेक्टर दे भीच ठीक है जी शुक्रिया तानवाद ठेंक्यू हाँ मैराथन लही भी करांगे अपन जल्दी हाँ बिलकुल जल्दी कर लांगे बिलकुल बहुत जल्दी कर लागे ठीक है चलो थैंक यू